नो भावालू यह व्ए देखो भाई आप लोग भालू की दर्शन कर लो यह देखो इधर रहे था आलक नन दा और वहें वागी देथी की उपर बार्च जा रहा होती 마 तो वहां का में तृटिला पानी आता है और यह देखो बिल्कुल ही किलीर पानी आता है बस बारा किलियो मिट्रे का ओर ट्रिक बचा है थोड़ी सी से उसके बाद मी भाई खाके तब हम यहां से निकलेंगे वाई चलो पे और सभी लोग देखो यह अभी काटके गहें बरफ आज बोने चेर संकर फिलाल हबी पेक अप हो गया है सीधिये केदारनाथ के लिए आज हैं हम देहरा दुन में आज है पांस तारिक और बाबा मुझे न केपट खुलने जाए दस मही को भाई तो बहुत ही जल में वहां पहुंचने वाला आज की राज जहां तक है देप्रिया की बीच में जो भी मेरे साथ जर्नी होगा वह आपको दिखाएंगे और आज से मैं आपको चारधाम 12 जोति लिंग एंड पुरी भर्व की आत्रा करने जा रहा हूं तो आप अर्म की आत्रा को जोन कर लो और अगर आप यूटू चनल पे नहे हैं तो यूटू चनल को कर लो तो यार प्यास लगी पहले पानी पिया जाए उसके वाद में चलते हैं क्योंकि बजन बहुत है यह भी है केमरा की बजन बहुत है चलो देखते हैं यार रिसी केस तो आगय है अप लाल अभी रिसी केस निकली थे जब तक भहिया ने गाड़ी रोक दी वह आपका नाम क्या सतीस रतोडी सतीस रतोडी कहां से आप श्री नगर से बहुत है तक जा रहे है वहां तक तक लिफ्त मिल गए उसके वाद आगे देखते हैं कहां तक आज पहुंच जाएगे जहां तक रूत पर्याग में भाई अलग नंदा और भागी रेती का संगम होता है आप लोग दिख रहा है यह देखो इधर है बाई अलग नंदा और भागी रेती यह दोन दोनों नंदिया मिलती है तो भाई बहुत ही देखो यह आगे ऐसा लगता है कितना नेचुनल प्रानी जा रहा है आगे यह वहां गंगा बनके चलती यहां तक भाई वह भागी देखती है पार आसतर सीधे जाती है कि Adult require तो चलो दो अभी चलते हैं सीधे क explicitly केंदानाथ और यहां से लगवा अभी हमें चलना है चलना है आज की रात हमें रुखना है रुद्ध प्याग में रुखना है चलो फिलाल तो चलते हैं हरारमादे भीया कहां से आ रहें आप शत्तिस गड़ से कितना किलमेटर यहां वहां से यहां तक होगा बारस होगा होगा तो कितने दिन चलते होगा कितने दिन चलते होगा अभी तुन्टिटू दिन बाइस दिन हो गया यानि कल तो उखिमत पहुंची जाओगे आराम से कल सुबह 8 बजे निकलेगे वो डोली वहां से उखिमत से आज करने एभी तो सिरीनंगर यहां कल पहुंच नहीं बाइड़ चलो जाते हैं तो आपको खाने की बहुत टेंसर नहीं रहती है तो जाते हैं न खान आने की टेंसर नहीं रहते आपको कि चलो अर्ण माहात ये आपकी आत्रा मनों का मनाए बूरी हो जाएंगी है रुद्ध प्रियाग और ये है मन्नाकिनी इसका पानी है इतना अप्लेण और इसका थोड़ा पानी गंधा के उपड़ बारिस जह रहा होते है न तो वहाँ का में दिला पानी आता है और ये देखो यहां नहीं लगे सब यहीं से पानी बरके लेके जाते हैं उपर है मंदिर यहां पर केंप लगाया था हम लोगों ने यह दवाई पूरा पेकप हो गया भाई कर रहा है अपना पेकप चले चलो भाई निकलते हैं और यहां से लगवग दोरी है लगवग 40-50 किमेंटर यहां से उखी मठ है चलो निकलते हैं यहां से गरीना करते हुए है और हरार महाले अब पहुंच गए है और यहां से बावा की टोली चलेगी सुबह साड़े नौ बज अभी नौ बज रहा है अभी मैं पहुंच गया हूँ अभी चलो चलते हैं वाई टोली के लिए देखते हैं वहां पे कितनी बाई प्रोग्राम कितनी अच्छी वहां डाहन सब्सक्राइब कि में अच्छा वहां पर क्या होता है फिर आज चलो मंदिर के लिए चलते हैं चलो भाई अभी आ गए उखी मट यह मंदिर कुछ यहां से एसे नजरा देखता है यह देखो भाई न चलो भाई लोली की लोले जा चुकी है यह देखो भाई वह बोले वह बोले भोले तो फिरहां जाए अब हरार महादेव अभी टूली कुप्त कासी में पहुंच चुकी है ये देखो बाई भीड़ इतना होता है कुप्त कासी में बहुत बीड़ होता यार यह दोगो भाई गुप्त कासी में अभी डूली पहुंच चुकी है हार हार महादिव दोस्तों अभी आज के गोरी कुंड और बाबा भले नेत की चड़ाई कर रहे हैं लगों दो किलिमेटरी की चड़ाई कर लिए इसी बीच में हमें एक भालू दिखा यहां चलो आपको दिखाते हैं कहां पर और बाई कहां गया कि यहां पर थावाई देखो तो निकाल के अब तरहिवे दर लिए अभी दिखेगा रुकतों और बंद भूहा अगर दिखे में आपको दिखाऊंगा केमरे से जून कर गया लेकिन अभी वो जो पेडर ना कि बीच बीच में इदर से देख ते दिख जाएं देख रहा है तो गाइज यहां पे था बालु हमें लगता वह है यार अब वो तो रहा है देख कुछ फेड़ें यार इस रहे दिख नहीं रहा है मैं आशी यह है वहां है यह और हमें लगता वहां पे वह का लग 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 दिख़ा तुम आज पो दीखा देखा देखा अबने और यह बहुत खड़ा होगा जाना तो भाई यह के दानात की घाटी और यह गाटी गाट और यह रास्ता इदर से रास्ता जाएगा चलोह कि अधो फसी धानाग सुप्वा यह घे लिखुतंग नाग पाई यह बाई तो गाइच आप लोगों को में दिखा रहा है भालू का है यहां पर का इस बहुत दिख रहा है यार इस भी नहीं दिख रहा है कर ने आप लोग बालू की दर्षन कर लो इतना दूर है जूम करता है थोड़ा सा दिखता नहीं और दिख रहा है देखो बालू किसी का निसान है के बडिया गाइच तो भालू देखने को मिल गया आप लोग देख लो यह रावाई बालू अब काला काला दिख रहा है तो वाई यहां से थोड़ा सा दिख रहा है दूरी बहुत है अगर केमरे में अच्छी जूमिंग होती तो आपको तिलिये दिखता बट हमारा इंडराइड फोन है तो अच्छा केमरा नहीं है तो आप लोग ऐसी देख सकतों यहां से अब तो है लगवाग चार किलोमेटर की चड़ाइक चड़ चुके हैं भी अभी तेरह 14 किलोमेटर बचा है यह देखो भाई यहां पर बोट लगा हुआ है गोरी कुंड तीन किलोमेटर यानि कि अभी हमने तीन हर महादेफ आपको पता है कि आज मैं बाबा केजानात की पैदल यात आधर है 22 किलोमेटर की जिसमें से अभी 10 किलोमेटर तक यह यातर कर ली है आपको बहुत दिखरा होगा यहां से 10.5 यानि 10 किलोमेटर यहां से दिखराया भी वैसे जादा है यह बहुत आइसी बना रखे इनोंने ताकि आम में मोटीवेस्ट ना सके तो रास्ते में अभी तो कोई नहीं है यह जा रहे हैं कि कुछ लेके यह दिखो भाई कितना खतवनाक रास्ता है और भीमबली बचा यहां से 500 मीटर चलो पैदर चलते हैं और जहां तक जाएंगे जो भी रास्ते में दिखरा है आपको जुरुत दिखाएंगे और बताए जारा कि रास्ते में ब बहुत बाकी है अभी फिलाले वीडियो बहुत बड़ा होने वाला आए क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा चलो अभी चलते हैं सीते हरहार महादेव भुले बाबा दस किलिमेटर तो को ट्रेक कर लिया है बस 12 किलिमेटर का ओड़ ट्रेक बचाएं थोड़ी सी सक हंते ही देना कि आपका भक्त कि दर्वा रात कि कहा हैं माना हम से बहुत बाबा के प्रेक कर लिया है बादबा की भोलेवा हमारे साथ हैं कोई दिक्कत नहीं यहां तक तो दिक्कत नहीं आगे भी नहीं होगी 12 कि रूम बचा है चलो अभी चलते हैं और ठक बहुत गये पूरे सरीर में पसीना आ गया है और अंदर से भीग गया तो जहां पर रुख करेंगे चलके उसके बाद में फिर आगे चलेंगे तो दोस्तो अगर आप यूट्यू चनल पर नए हैं तो यूट्यू चनल को कर लो सब्सक्राइब तब के आपके पास यहां की पलपल की अपड़िट आपके पास आती रहे हैं हरे आतरा रात के आट बच के तीस में तो रहे हैं और पहुत तेज भूब लगाई और अभी हम राम बाड़ा पहुंच चुके हैं और यहां से लमातर साथ से आठ किलिमेटर की चड़ाई है तो सुचा कुछ खा लें पेट में अगर कुछ आ जाएगा तो तागत भी मेंगी बन गई है और सभी लोग खाने भी लगे हैं अब आपको दिखाता हूं कैसे बनीगे यह देखो मेंगी बन गई है इसमें आचार मेंने डाल दिया तो बहुत ही टेस्टी लग रही है बाई कैसी लगी मेंगी एक नमबर क्योंकि ठंडी जगा पर मेंगी मिल जाना ज तो यह क्यों खा रहे है उसका जूस पी रहा है तुम मेंगी खाई ने रहा हूं जलो भाई खाते भी मिनते हैं बाबा के दरवार में फिर चलते आपको दिखाएंगे बाबा की केसी बाई अच की आतर रही है तो भाई अभी श्री केदार नाथ 7 किलिमेटर रह गया है बेस दर्थ कर रहे हैं लेकिन दिखे दिखे नाम लेके जा रहे हैं बाबा का हर हर महादेव और चलते जा रहे हैं अच देखते हैं कितने बजे पहुंच पाएंगे गर लगवच्छ साथ किलिमीटर है याणि कि 2 घंटे लग जाएंगे भी और 10 बज गया, 11, 12 बजे हां आमने स तो बजी जाएगा चलो बादमां की सभी को हर हर मादेव रास्ता ऐसी है देखो भाई हमारे दोस्त आगे जा रहे हैं बहुती रास्ता सुंसान पड़ी है कोई जाता नहीं है कोई जाता नहीं है फाइनली ट्रेक पूरा हो गया है लगवग एक से दो किलोमेटर का ट्रेक बचा है और उसे की बीच में हमें भोले बाबा ने कुछ पल दिखाए हैं आप जो मेरे पीछे देखरो यह है वरफ पूरा वरफ का वाई यहां पर देखो पहाड का दिख रहा है और इसकी लंबाई यह लगवग 10 फिट की लंबाई है यह काट काट के रास्ता बनाए गई गई है अभी लगवग रात के बारह बज रहे हैं और सभी लोग देखो यह अभी काट के गए बरफ अभी आगे लेवर जा रही है यह देखो यहां से लेके वहां तक पूरा भाई हर तरक आपको बर यहां पर अगर आना तो सही से आना क्योंकि यहां पर पेर बहुत सरकते हैं यह देखो काट काट के रास्ता बनाए जा रही है बिलोजर से यह देखो बाई बाबा की भाई बाती ने राली है बाबा जब जो मन को होता है बही बाई करते हैं फिलाल अभी आचके हैं बाबा क आसरम में वहां लेटेंगे जाके और यह देख लो इतना यहां का प्यारा नहीं जा रहा है यह है यहां की वरफ जब भी आओगे ना के दानात में तो यह आपको ग्लेश जरूर मिलेगा यहां पर काट काट के रास्ता बनाई जाएगी यह दो भाई बनाई गई है और डेली बार यहां पर वरवारी होती है आज नहीं हुए है बता रहे हैं कि यहां पर डेली होती है लेकिन यह दो है पूरा भाई यार जब भी आओगे तो आपको यह ग्लेश पक्का मिलेगा गारंटी सुद्धा मिलेगा वाई चलो भाई अभी चलते आगे के लिए वादमकी सभी को हर हार महादेश